तो दोस्तों, साउथ की दो फ़िल्मों का ट्रेलर रिलीज़ किया गया है, जिसे देखने के बाद ऑडियंस तो भागों में बट गई है। एक तरफ़ से ऑडियंस का पॉजिटिव रिव्यू आ रहा है तो दूसरी तरफ़ से ऑडियंस का नेगेटिव रिव्यू आ रहा है। यहाँ तक कि कुछ ऑडियंस ऐसे भी हैं जिनका ये कहना है कि दोनों ही फ़िल्में बहुत बुरी तरह से फ्लॉप हो जाएँगी, डिजास्टर साबित हो जाएँगी। वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो फ़िल्म का अच्छा खासा रिव्यू कर रहे हैं और उसकी तारीफ़ कर रहे हैं और ऐसा कह रहे हैं कि ये हमारे इंडियन सिनेमा को चेंज करके रख देगी। तो दोस्तों, साउथ की ध्रुव सरजा की मूवी मार्टिन का ट्रेलर आया है और आप सब लोगों को याद होगा तो चार पाँच साल पहले स्मार्ट शंकर कर कर एक मूवी आई थी जिसे ऑडियंस ने बहुत ज़्यादा पसंद किया था। उस मूवी में हमें जो एक्शन दिखाया गया, कॉमेडी दिखाई गई, सीन दिखाया गया, एक्टर की एक्टिंग दिखाई गई, यहाँ तक कि फ़िल्म की स्टोरी भी काफ़ी ज़बरदस्त रही है, जो कि ऑडियंस को बहुत ज़्यादा पसंद आया था। फिर मेकर्स ने डिसाइड किया कि हम इसका सेकंड पार्ट भी लाएँगे, जो कि सेकंड पार्ट का ट्रेलर भी आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, Double iSmart शंकर का ट्रेलर रिलीज़ किया गया, जिसे देखने के बाद कुछ ऑडियंस इसका पॉजिटिव रिव्यू दे रहे हैं तो कुछ इसका नेगेटिव रिव्यू दे रहे हैं। अगर इसके फ़िल्म के ट्रेलर की स्टोरी के बारे में बात करें तो दोस्तों, फ़िल्म के ट्रेलर की जो स्टोरी है वो तो ठीक ठाक लग रही है, लेकिन जो एक्टर की एक्टिंग दिखाई गई है वो थोड़ा ओवर एक्टिंग दिखाई गई है और जो एक्शन वगैरह है वो तो मतलब एक अलग ही लेवल का दिखाया गया। फिलहाल तो ये इतना बेकार भी नहीं है, ठीक ठाक है, लेकिन ऑडियंस का ये कहना है कि ये मूवी डिजास्टर साबित हो सकती है। फ़िल्म में वही स्टोरी डाली गई है कि उनका माइंड जो है चेंज कर दिया जाता है, जैसे कि हमने पिछले पार्ट में देखा था उनको सब कुछ भुलवा दिया जाता है, तो इस वाले में उनका माइंड चेंज कर दिया जाता है। और सबसे दिलचस्प बात तो ये है कि यहाँ तक कि ये thank God कि ऐसा उन्होंने मेकर्स ने किया है। इस मूवी में जो है संजय दत्त को लिया गया है। जी हाँ दोस्तों, संजय दत्त इस फ़िल्म को अच्छा खासा बचा भी सकते हैं, क्योंकि उनकी एक्टिंग इस वक्त साउथ इंडस्ट्री में बहुत गजब की चल रही है। हर कोई डिमांड कर रहा है उनको लेने के लिए। उनकी जो एक्टिंग है विलन के कैरेक्टर में वो जिस तरह से पेश आते हैं ऑडियंस को बहुत ज़्यादा मज़ा आता है उनको देखने में। तो इस चीज़ का शुक्रिया अदा करना चाहिए मेकर्स का कि उन्होंने इस मूवी में संजय दत्त को लिया है। हालांकि अब ट्रेलर में तो यही दिखाया गया है कि संजय दत्त का माइंड जो है फ़िल्म के लीड एक्टर के माइंड से बदल दिया जाता है, मतलब उनके दिमाग में डाल दिया जाता है। सारी सोच, सारी थिंकिंग, बदला, लड़ाई झगड़ा जो भी रहता है वो फ़िल्म के लीड एक्टर के माइंड में घुसा दिया जाता है एक चिप के ज़रिए, जो कि हमें मूवी में देखने को मिल सकता है। हालांकि ट्रेलर जैसा भी दिखा ठीक ठाक दिखा, फ़िल्म के गाने वगैरह थोड़ा अजीब से लग रहे हैं और कुछ सीन ऐसे भी हैं जिन्हें शायद हटा देना ही बेटर होता है। मतलब इंटीमेट सीन जो दिखाया गया है वो थोड़ा मतलब अलग टाइप का दिखाया है, तो सोचिए मूवी में किस टाइप का हमें देखने को मिलेगा। वहीं अगर ध्रुव सरजा की फिल्म मार्टिन के बारे में बात करें तो दोस्तों सर के पार है वो फिल्म। जिस तरह से उसका ट्रेलर रिलीज़ किया गया ऐसा लग रहा है कोई कार्टून टाइप का है। जो वीएफएक्स यूज़ किया गया है वो ज़रूरत से ज़्यादा दिखा दिया गया है और ट्रेलर में जो उनकी एक्टिंग दिखाई गई है वो मतलब आउट ऑफ कंट्रोल है। मतलब कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है कि ये कैसा ट्रेलर रिलीज़ कर दिया गया है। मतलब सभी को पता है कि साउथ की फिल्में एक्शन वाली होती हैं जो कि ऑडियंस को बहुत ज़्यादा पसंद आती है, लेकिन इस तरह का एक्शन ऑडियंस बिल्कुल भी मतलब कि उसे समझ नहीं पाएगी जिस तरह से उसमें एक्शन दिखाया गया। चलो एक्शन की बात तो अलग है, उनका फेस जैसे रिवील किया गया और जो मतलब थीम दिखाया गया है, पूरे मूवी का थीम ट्रेलर में हमें देखने को मिला, तो वो तो मुझे बहुत अजीब सा लग रहा था, yellow yellow dark yellow type का। कुछ और अगर थीम करे होते ना तो लिटरली ये बीएफएक्स के साथ काफ़ी ज़्यादा मैच करता और अच्छा भी लगता। और जिस तरह से गाड़ियाँ वगैरह उड़ा रहे थे, ऐसा लग रहा था जैसे कि मतलब कार्टून ही उड़ा रहे हैं, छोटे-छोटे बच्चों की गाड़ियाँ, मतलब उसमें एकदम से समझ में आ रहा है इस तरह से जो ट्रेलर देखने को मिला है। ट्रेलर मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है। अगर बीजीएम के बारे में बात करें तो बीजीएम ठीक ठाक लग रहा है। और सबसे ख़राब तो यही लगता है कि अक्सर फिल्मों में वही इंडिया पाकिस्तान वाली जो है हिस्ट्री डाल दी जाती है। ऐसा कब तक चलेगा? मतलब जितनी भी फिल्में रिलीज़ होती हैं अधिकतर यही देखने को मिलता है इंडिया पाकिस्तान किया जाता है। मतलब जैसे कि कोई और कंटेंट बचा ही नहीं है, कोई और स्टोरी मूवी में डाल ही नहीं सकते, बस वही पुरानी इंडिया पाकिस्तान करते रहते हैं। तो इस तरह से ये ट्रेलर जैसा भी था, एक एक हिसाब से देखा जाए तो जिन्हें एक्शन वाली फिल्में ज़्यादातर पसंद है उन्हें ये फिल्म पसंद आ सकती है। लेकिन अगर आप लोग रियलिटी में अगर इस फिल्म को मतलब फील करें तो ये एक उस तरह की फिल्म नहीं है जिस तरह से मेकर्स इस फिल्म को पेश करना चाहते हैं ऑडियंस के सामने। वहीं double iSmart Shankar movie के ट्रेलर के बारे में बात करें तो दोस्तों ये ट्रेलर मुझे कुछ ठीक ठाक लगा है। अगर ये फिल्म अच्छी खासी बनकर आती है, संजय दत्त अगर इस फिल्म के जो है विलेन हो सकते हैं या फिर कुछ इसमें नया कंटेंट डा, डाल दिया जाता है तो मार्केट में ये मूवी चल सकती है आराम से। दोस्तों दोनों ही फिल्मों का ट्रेलर रिलीज़ कर दिया गया है, जिसमें ध्रुव सरजा की मूवी मार्टिन का ट्रेलर तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आया है। वही double iSmart Shankar movie के ट्रेलर के बारे में बात करें तो मुझे ओके ओके लगा है। बारी आपकी है बताने की दोनों ही ट्रेलर आपको कैसे लगे और दोनों में से सबसे बेस्ट ट्रेलर किस मूवी का है, फटाफट कमेंट करके बताइए। और मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो से रिलेटेड अगर कोई बातचीत करनी हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।